X U V seven double O को आपने अभी तक पेट्रोल या डीजल वर्जन में ही देखा होगा, लेकिन पर कंपनी ने X U V seven double O का इलेक्ट्रिक वर्जन भी बना लिया है, जो सिर्फ इलेक्ट्रिक ही नहीं काफ़ी ज़्यादा एडवांस भी है। इस ईवी कार को महिंद्रा ने नाम दिया है XUV E8 यानी इलेक्ट्रिक 8। ऐसे ही महिंद्रा ने XUV ई कार्स की पूरी ही सीरीज रिवील कर दिया है। आज की वीडियो में बात करेंगे Mahindra XUV seven double O EV यानी XUV E8 के बारे में। सबसे पहले अगर कार के आउटर लुक की बात करें तो फ्रंट से कार काफी ज्यादा ह्यूज और मस्कुलर लगने वाली है और कार का जो डिजाइन है वो इतना ज्यादा फ्यूचरिस्टिक है कि सिर्फ इंडिया में ही नहीं ग्लोबल मार्केट में भी शायद ही आपको ऐसी कार देखने के लिए मिलेगी। कार का जो फ्रंट बम्पर है वो भी काफी ज्यादा स्पोर्टी है और कार को देखने से ही पता चल रहा है कि ये कार एक ईवी कार है। बम्पर का जो लोअर लिप है वो भी कार को काफी स्पोर्टी लुक प्रोवाइड कर रहा है। कार का जो बोनेट है उसका डिजाइन भी आपको आजकल की स्पोर्ट्स कार जैसा ही मिलने वाला है और बोनेट से नीचे और हेडलाइट्स तक आपको फुल लेंथ की DRLs भी देखने के लिए मिलती हैं, जो कि महिंद्रा की born electric signature car के लुक के ऊपर ही बेस्ड है। अब अगर कार के हेडलाइट सेटअप की बात करें तो आपको दोनों तरफ काफ़ी ज़्यादा बड़े प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने के लिए मिलने वाले हैं और प्रोजेक्टर्स के नीचे एलईडी हेडलाइट्स देखने के लिए मिलती हैं। तो कार का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक रहने वाला है। कार की जो साइड प्रोफाइल है वो आपको Mahindra XUV seven double O से काफ़ी सिमिलर ही लगने वाली है, लेकिन एलोइस का जो डिज़ाइन है वो आपको अलग देखने के लिए मिलेगा। अब अगर कार के रियर लुक की बात करें तो रियर लुक से भी कार XUV seven double O से काफ़ी सिमिलर ही रहने वाली है। कार का जो रियर बम्पर है वो कंपनी ने थोड़ा और ज़्यादा स्पोर्टी डिज़ाइन किया है और पार्किंग लाइट्स में आपको थोड़े से चेंजेस देखने के लिए मिल सकते हैं। अब अगर कार के इंटीरियर के बारे में बात करें तो आपको काफ़ी ज़्यादा बड़ा सिंगल स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने के लिए मिलता है, जो काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट भी है और सेंटर कंसोल गियर सेलेक्टर काफ़ी प्रीमियम कार वाला फील आपको देने वाला है। ऐसा लग्जरी इंटीरियर आपको पहले सिर्फ लग्जरी ब्रांड्स ही ऑफर कर पाते थे, लेकिन महिंद्रा आपको काफ़ी कम प्राइस में ऐसा डिज़ाइन और इंटीरियर ऑफर करने वाला है। कार का जो इंटीरियर है वो भले ही XUV seven double O जैसा ही देखने के लिए मिलेगा, लेकिन पर जो फीचर्स हैं वो सारे ही आपको लग्जरी ब्रांड वाले ही मिलने वाले हैं। महिंद्रा ने अपनी upcoming ev cars में ब्लेड बैटरी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है, जिसे टेस्ला भी अपनी कार्स में यूज़ करने वाला है। इस बैटरी पैक की सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि ये प्योर लिथियम बैटरी पैक के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा सेफ है और काफ़ी ज़्यादा हाई टेम्परेचर या फिर हैवी एक्सीडेंटल कंडीशंस में भी ये बैटरी पैक एक्सप्लोड नहीं करता है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी कम है। अब अगर इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आपको इंडियन ब्रांड्स के अंदर ही मिल रही है तो हर कोई इंडियन ब्रांड्स को ही बाय करना चाहेगा। अगर आपको भी कार पसंद आ गई हो तो नीचे वाले सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबा सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और कार पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक शेयर और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ उससे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।